नमस्कार दोस्तों जहंद डिके या दम नीज में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम देखेंगे पाकिस्तानी मीडिया की एक और लेटेस्ट डिवेट लेकिन उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें वीडिय पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें और सेयर करें आएए देखने है वीडियो जैहिन वन्दे मात्रम अपनी असम्बली जो पंजाब की अवो तोड़ दी उधर वजीर आजम और आर्मी चीफ पूरी दुनिया से पैसे मांगने गिये होएं और इमरान खान जो है वो खेल खेल रहे हैं कभी असम्बली में वोट आफ नो कांपिड़न्स लेते हैं कभी असम्बलीयां तोड़ते भी कह दिया है कि जी आप अभी भी डिपॉल्ट का खत्रा है लेकिन मेरा ख्याल है पाकिसान की सुरतेहाल इस नहिच पे पहुंच गई है कि जहां रैडिकल यानि इनकिलाबी एकदामाद किये बगएर बहुत मुश्किल होगा यहां से निकल ना आप पाकिस्तान से मुताल अगर 17% GST लग जाता है तो आज जो पेट्रॉलिय मस्नुवात की कीमते हैं वो क्या होंगी और यह जो वर्किंग है यह अगरा की वर्किंग है जो प्रैमसर सापको गई थी उसके मताबिक आज जो पेट्रॉल की कीमत 214 रुपे 80 पैसे है फी लिटर यह हो जागी 251 रुप पैसे का इजाफा होगा यह 17 फीसद का जब इस क्यूपर आप 17% GST लगा देंगे हाइस्पेड डीजल आज 228 रुपे का एरफली यह इसकी कीमत बढ़कर हो जाए कि 287 रुपे फी लिटर अगर हकूमत यह करती है क्योंकि आज पेट्रॉलियम लेवी भी 50 रुपे फी लिट रुपे चली जाती है तो यह रेट हो जागा 254 रुपे 46 पैसे इसमें 48% इंक्रीज है और लास्ली जो लाइट डीजल आई है 170 रुपे का फी लिटर है आज और अगर 17% GST लग जाता है और पेट्रॉलियम लेवी भी 50 रुपे की उपर चली जाती है जो भी सर्फ 16 र उपर आएगा इसमें दो चीज़ें अब इसागडार साब टेस्क कांफरेंस में ये भी कह रहे थे कि हकूमत जो है कोई भी ऐसा कदम नहीं उठाएगी कि जिसका बोज जो है वो आम लोगों के उपर पड़े दूसरा इसके अंदर इसका मतलब यह है जो आप कह रहे हैं कि क लोगा सा हाथ होला रखना चाहिए अगर सादे अलफाज में कहें तो इसका मतलब है कि उनकी इस दर्खवास्त को बिलकुल आएम एफ ने नहीं माना और वो किसी भी तरह से पाकिस्तान को इस मौके पर कोई कंसेशन देने के लिए तैयार नहीं है लगे मेरा ख्याल है कि जो प्राइमसेस साब ने अपनी उस स्पीच में या उनकी जो प्रैसर था उसमें इडिकेट भी किया कि फ्रांस के सदर मेकरॉन से भी उन्हों इस बारे में बात किया और यूएन के सेक्टरी जनल से भी कि वो भी अपना गुड़ा और उन्हों भी लेकिन असल बात है कि ग्रांड की उपर जो चीज़ें आप कर चुके हैं उसके आप बारे में आप क्या करेंगे जो यूके के डिवल्टमेंट के मिनिस्टर है एड्री मिचेल मेरा खाल उनका नाम है उनकी स्टेट्मेंट बड़े इंपॉर्टन थी कि पाकिस्तान को अपन चाहिए और फिसकल स्टेबलीटी के मैज लेने चाहिए लेकिन यहां पर हम देख लें हम क्या करें है हमारे हैं जो कि अधिरे में सारा कुछ चलता है गोवर्नर की समरी भी रात को बारा बजे यहां पर एलेक्शन भी बारा बजे लेकिन एक यहां पर में बात यह कहना तो वो आएगी और उसके बाद जो हलाद इस वक्त चाहरे हैं उसमें एमर्जनसी भी आ सकती हैं एकडामिक माशी एमर्जनसी भी आ सकती है क्योंकि पैसे अभी प्लेज हुए हैं और डार साब ने फरमाया कि वो सारे 90% तो वो लोन है वो एड नहीं है वो तो लोन है यह भी सोच नहीं बलके चीमा सब आज तो मुझे यह पता चला है एक जगा मैं पढ़ रहा था आज के पाकस्तान के अंदर यूनिवरस्टी ग्रेजुएट पोस्ट ग्रेजुएट उसकी सेलरी एवरेज पाकस्तान के अंदर 37,000 रुप्य हैं तो अगर यूनिवरस्टी ग्रे क्रेशल क्रियेट करता जा रहा है कि आप गैस पट्रॉल एलेक्रिसिटी के उपर से सब्सिडीज खतम करें और जब वो सारी कुछ आएगा तो उसके लिए क्या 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 मेरी तो समय से बार है कि इस वकत अब पाकस्तान में क्या होने वाला है कहां जाई जा रही हैं चीज की ने भी बातें की हैं लेकिन अफसोस के साथ ये कहा जा रहा है कहा जाना चाहिए कि पाकस्तान तक समय से बाहर है और दुनिया की वाएद एक आटामिक पार ऐसे है जो के बड़े अरसे से घुटनों के बल है और मांग मांग कर गजारा किया जा रहा है कोई समय और नून साथ बात ये ज़रूर करना चाहूंगा कि आप नून लीग की बात करें नून लीग तो पार्ट टाइम में मेरे खाल सियासत में वो उन्हों ने तो जो इस वकत जो लीडर आफ अपोजिशन थे हीस नाट इन दे कंट्री मर्यम जवाज इस नाट इन अ कंट्री शवाज शरीफ इन वस इन यूए ए राना सनावला वाज दा ओनली लीडर मेरे ख्याल है जो जिसके जिम्में यह सारा कुछ लगाया गया था तो आप खुद ही देख ले मैं एक चीज़ बार बार आपके सेग्मेंट पर कहता हूँ कि जब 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 जनस्चियों की मदल से हकूमत में आना हो तो फिर लोग जो है वो सियासत इसी तरह करते हैं जिस तरह वो कर रहे हैं तो अब उसमें देखें एक तो वो साथ जो लोग सुना है कि नवाज शरीफ साब बड़े अपसेट थे कि उन प्रवेजलाई साब ने एक प्लान बनाया था कि उन लोगों ने कुछ अरसा पहले फोन उठाने छोड़ दिये थे तो ये पीडियम वाले समझते थे नून लीग वाले एक शायद वो आएंगी नहीं लेकिन वो आ गया और किस तरीके से प्रवेजलाई साब लगता कि इन प है कि ये लिंग्ड है आईम एफ के प्रोग्राम के साथ मगर आपका आईम एफ का प्रोग्राम अगर नहीं चलता तो ये आपको पैसे नहीं मिलेंगे क्योंकि ज्यादतर जो पैसे मिले हैं वर्ल बैंक से मिले हैं आई डी बी से मिले हैं और ए आई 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 बी से मिले हैं तो दूसरी चीज यह है कि आइम एफ का अपनो जो आपके जो इस वक्र जो एक किसम से रुका हुआ है आपका प्रोग्राम उसको आपको फिर से चलाना पड़ेगा। तीसरी चीज यह है इसमें कि यह जो है यह फिफ्टी फिफ्टी है यह आपको पैसे फॉरंड करिंसी उसक देंगे जब आप लोकल करिंसी जो है टेबल पर रखेंगे तो वो आपके पास इस फिसकल स्पेस है बहुत थोड़ी तो कि आपको अलड़ी जो है आइम एफ कह रही ह तो इसलिए अगर यह एक किसम से बड़ी अच्छी चीज है कि इंटरनेशनल क्यूमिनिटी ने आपके ओपर एक किसम से आपके साथ जेपकी मदद की है फ्लड्स के लिए लेगिन अगर आपका ख्याल है कि यह शौर्ट टर्म के हमारे जो मसाइल है वो इससे हल होंगे तो और उसलिए मसाइल mi 미र्स दो जगों से जो पैसे इनोंने लिया है अभी जो इनोंने वा है ेक यूई ने ए बिलियर डॉलर एडिशनल दिया है और साथ दृरेविया ने कहा है कि वन बिलियर डॉलर जो हम उसका तेल डिफर्ड तेल तेल तेलंगे तो यह दो बिलियर की आई-एमेप के आगे गड़-गड़ाना बेकार जा चुका है क्योंकि आई-एमेप पाकिस्तान को कोई राहत देने के मूड में नहीं है जिस तरह से पाकिस्तानी पी-एम गड़-गड़ाना रथा कि हमारे मुल्क में सैलाब आया हम गरीबों पर बोज नहीं डाल सकते वो सीधा सीधा बोल दिया है अपनी आवाम पर 800 अरव रुपए के टेक्स 36 रुपए से ज़्यादा पैट्रोल महंगा और 100 फिस से ज़्यादा गैस महंगी करो तब पाकिस्तान के लिए एक बिलियन डॉलर मिलेगा बरना पाकिस्तान को नहीं मिलेगा पाकिस्तान यदि यह सरत पाकिस्तान बहाल करा लेगा तो पाकिस्तान को बाहर से पैजे मिलने सुरू हो सकते हैं यदि पाकिस्तान आई एम एप प्रोग्रम बहाल नहीं करा पाता तो पाकिस्तान के हालत काफी तेजी से बिगाड की तरफ जाएंगे क्योंकि आई एम एप के अलावा पाकिस्तान के के अलावा कोई चारा ही नहीं है IMP की हर सर्त पाकिस्तान को माननी पढ़ेगी इसके अलावा पाकिस्तान के पास कोई चारा नहीं है क्योंकि दोस्त मुलकी भी singular 부ार रही इधायत दे रहे हैं कि पहले IMP से पैसे ले दिखाओ उसके बाद हम आपके लिए थोड़ी बहुत मदद का सोचेंगे अब पाकिस्तान बहुत बुरी तरीका से फस चुका है आपकी कह रहा है कमेंट में जरू सेयर करें यदि आप चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करें और सेयर करें जैहिंद वंदे मात्रों